दोस्तो इस स्मार्टफोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगर प्रिन सेंसर और सामने के तरफ आपको 32 मेगा पिक्सल का कैमरा दिया गया है अन्तिम दिन बुकिंग, जीयो का नया स्मार्टफोन पहुत लोगों को मिल चुका है बहतरीन कलर, बहतरीन डिजाइन और बहतरीन प्रोसेसर के साथ लाश्ट दिन बुकिंग केवल आज 12 बजे तक तो दोस्तो अगर आप जीयो फोन 3 लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के साथ लाश्ट तक बने रहीगा क्योंकि 3 मिनट की वीडियो आपको दुनिया का सबसे सस्ता 5G स्मार्टफोन जिसमें आपको 8 Gen 1 का प्रोसेसर देखने को मिल लेगा जिसमें आप PUBG भी खेल सकते हैं तो चलिए दोस्तो बताते हैं किस तरीके से बहतरीन स्मार्टफोन को ले पाएंगे याद रहे कि बुकिंग केवल आज ही सुरू है तो आप इस वीडियो के साथ लाज तक बने रहेगा दोस्तो आपको वताते हैं कि इसका बुकिंग बिलकुल फ्री है किसी को भी आनलाइन एक भी रुपय पेमेंट नहीं करना है अगर आप किसी को आनलाइन पेमेंट करते हैं तो उसके जिम्मेदार केवल आप होंगे साथ साथ इसमें आपको 6.67 इंच की 90 हर्ज डिस्पले दी गई है जो और 480 हर्ज सेंप्लिंग रेट टाच स्क्रीन रेट दी गई है और उसके साथ आप इस स्मार्टफोन में 72 प्रोसेसर के जरीए पबजी भी खेंच सकते हैं तो चलिए दोस्तों बताते हैं किस तरीके से आपको इस स्मार्टफोन को जल्दी से जल्दी बुकिंग कर लेना है आज 12 बजे क्योंकि इसके बाद से बुकिंग बन की जाए गया है और डिलिबरीज शुरू हो जा रहे है दोस्तों इस स्मार्टफोन का बुकिंग करने से पहले आपको कुछ फीचर के बारे मताते हैं जिसमें आपको करव डिस्पले दिया गया है जिस तरीके से Realme 10 Pro में आया है उसी प्रकार से जीओ फोन 5G में आपको करव डिस्पले देखने को मिलेगा उसके साथ साथ इसमें आपको 5G का प्रोसेसर दिया गया है जो कि Snapdragon 8 Gen 1 है हलाकि उसका light version है क्योंकि यह स्मार्टफोन इतने सस्ते में दिया जा रहा है तस सेंपलिंग रेट की बात किया है तो 480 Hz की टन सेंपलिंग रेट दिया गया है और उसके साथ साथ इस स्मार्टफोन की सबसे खास बत यह है कि यह स्मार्टफोन पूरी तरीके से waterproof स्मार्टफोन है आप इसे पानी में भी यूज़ कर सकते हैं हलाकि 30 मीटर तक ही दोस्तों इस स्मार्टफोन को मुकेस अंबानी जी ने लांच करते हुए कहा कि यह स्मार्टफोन सबको मिलने वाला नहीं है यह स्मार्टफोन उन्हीं लोग को दिया जाएगा जो इसका जल्दी से जल्दी booking करते हैं जनवरी 2023 के बाद अपना डिलेवरी ले लेते हैं चलिए हम करते हैं इस स्मार्टफोन का अंबानी जाएगा